बैक टू आर नीड वीडियो से हम लोग इस VS Code के complete tutorial में आज second वीडियो में देख रहे होंगे VS Code के VS Code में सारे जो हमारे tabs दिये होते हैं कैसे work करते हैं ठीक हम लोग VS Code को one by one सारे उसके जितने भी functionality है सब सारे समझेंगे ओके और सारे interface के बारे में अच्छे से हम लोग इस वीडियो में जान जाएंगे कि कौन किस चीज़ के लिए उसमें दिया गया है ओके तो अगर आप इस वीडियो को like ने किये तो like जरू कर दीजेगा और चैनल को subscribe करना मत बुलिए करेंगे तो कुछ ऐसा interface आएंगे तो यहां पर क्या मिल जाएंगे आपको new file मिल जाएंगे तो जब इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहां पर new file बना सकते हैं और लाइट मतलब को नया file का एक interface नया tab मिल जाएगा आप यहांस एक file बना सकते हैं file कैसे बनाएंगे और file हम लोग बना सकते हैं और आप windows में आए तो आप control plus s क्लिक करके यहांस direct file बना सकते हैं मैं नामता हूँ of VS code tutorial होगे लोगे तो मैंने आप फाइल बना दिया तो यह हमारा file VS code tutorial दे सेव हो गया और राइट सो इसको हम लोग कट करते हैं अब यहां new file से हम लोग समझ गया इसका मतलब क्या होता है नया file बनेगा और हम लोग फाइल बना सकते हैं आप जब इसको यहां पर लाइंग अपने माउस के करसर को यहां पर नीचे आपको दिख रहा हो ओपन फाइल और फोल्डर बनाया हुआ है और फोल्डर के नाम मैं रखा था वीस कोड़ सो मैं इसको ओपन कर सकता हूं यहां से तो वो जो हमारा फोल्डर होगा रहाँ वह फोल्डर में यहां पर अपन हो जाएगा अब हम सारा हमारे इस वीस कोड नाम फोल्डर में वता जैएगा समाझ में आ रहा है Tell Amno अगर नया फाइल बनाना होगा तो अगर मान लेते हैं और Цół नया फाइल वाले पर क्लिक करते हैं तो यहां से हम यहां पर क्लिक करेंगे जो हमारा VS Code folder यहां पर प्लस वाले पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आप folder बना सकते हैं लेट से मैं ट्यूट1.cpp बनाता हूं ठीके ट्यूट1.cpp तो यहां से हमारा क्या बन जा गयार यह यह बन गया वैसे .cpp बसका extension ओके तो डॉंट वर्य बाउट एक तो हम लोग इसको क्लिक करेंगे तो हमारा यहां पर एक सर्च बार अपियर होगा हम लोग इसमें यूज कर सकते हैं लेट से अगर माल लेते मैं विंडोओ क्लोज करना चाहता हूं तो मैं जब जो बंडोड गया जै करो घर नहीं अपने अब बंद मोर जाए गा देखी देड़े जो में विश्कोर्ट थों बंद्ध हो गया तिसको फिर से ओपन करते हैं विए स्कूट को được Parkinson's विएजु ड्र करनेतं केक्रैए सब्सक्राइज है सबस्क्राइए याज मुथ रूफ से जात कर स सब्सक्राइब तो इस खरगे करोंगे तो हम घंचेंगे सब्सक्राइध ए हम लीचाइज फोड ने सब्सक्राइए इसतोर के तर हम लुग का सकते हैं है ये इसको यह को सकते घ्रena लूग को आपिजांगा हुआ क्य conception अब से पर भीसंट में हमने व्री पाइल अपन किया स फिस फ nothing जो कि desktop पे save है वो यहाँ बता रहा है इससे परले मैं problem in code save open किया था फिर dsa still यह जितने भी सारे मैं folder open किया हूँ ना वो सारे यहाँ पे शू करेगा और राइट इसका मतलब को समझ में आ गया होगा ओके cool so यहाँ पर आ रहाते हैं get started with vs code so अगर इसको क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा so यहाँ से आप यह अपना जो vs code थीम चेंज कर सकते हैं अगर आपको light करना है तो light पर click किजिए जो आपका vs code का theme होगा मतलब background कलग को light हो जाएगा ओके जो कि यह काफी अच्छा नहीं लग रहा है इससे आपके आखों पर ज्यादा brightness पड़ेगा ओके so और यहां dark है तो यह dark कर सकते हैं जो कि मेरे काफी पसंद है अब इसके अलावा भी है रहा हाई contrast करके और नया जब अभी अभी फिलहाल में जब अभी इस कोड अपग्रेड हुआ था तो उसमें यहां पी यह वलाया था ठीक है तो यह भी कुछ ज्यादा मेरे को सही नहीं लगा बट आप इसको यूज कर सकते हैं ओके so मैं अभी डार करता हूं all right अभी हम लोग यहां से बैक जाएंगे ओके इस एरो जितने भी तो क्लिक करते हैं तो इसको क्लिक करने यार हम लोकर सकते हैं कोई फोल्ढ लोग कर सकते हैं समझ में रहा है अगर यहां से ओपन फोलडर करेंगे तो वहीं वालब हमारा इंटर्फेश ऑपन होगा जो की हम हम लोग उस टाइम opens एटा तो फोल्ढ यहां पर कोई हम भी वी इसको टोट फोल्डर ओपेन कर सकता हूं ओके और इसे मैं तूट टूट वान डॉट एक फाईल मैं तो जो किया पे सो कर रहा है समझ भी मैं फिलाल इसको केंजिल करता हूं और राइट अभी जब नेक्स नेक्स टैप प्र आएंगे इसमें आप सर्च वाले में सर्च वाले म जो यह आपको लिखाट है शयादा इसमें नहीं आएगा ओके जो और यह सब्सक्राइब यो आपको जादा इक्सकुलर ऊपर करने के बारे मैं नेक्स वीडियो बतांगा क्यों कि इसको आभी हमें लेडाल में एक्स्पेंड करूंगा और इसको रिमोट एक्स्पोरर का क्या basically मतलब है इसको मैं अच्छे जापको समझाऊंगा so next आते हैं एक्स्टेंशन so extensions यार VS code को run करने के लिए अगर कोई programming लाग बेज में code करते हैं let's say C++ में code करना चाहते हैं तो हमको C++ code करने के लिए हमको इसका एक extension डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि C++ होता है तो यहांसे यह intelligent C++ intelligent download करूँगा install करूँगा तो हम लोग C++ में code कर पाएंगे तो यह extension का यह मतलब है मतलब हम बहुत सारे extension यहांसे download कर सकते हैं यहां live share यह github है आप यहांसे github को भी connect कर सकते हैं अपने real-time okay you can also share with read only permission and joins other session समझ मैं रहा है so next क्या है और यहां पर यहां पर क्या है account sign in request मतलब की जो भी आप account बनाया होगे जैसे यहां पर दिखा रहा है sign in with github to use github pull request and issues and sign in with microsoft to use live share मतलब हम को live share use करने के लिए github use करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा यहां पर अपना जो एक काउंट है उसको यहां पर sign in करना पड़ेगा समझ मैं रहा है तभी हम लोग इसको यूज कर पाएंगे यूज आ सिनी पीट्स कलर थीम फाइल आइकन थीम प्रोड़क्ट आइकन थीम ओके तो यहां पर अप्डेट चेक कर सकते हैं इसमें अब आपको यह जब भी एस कोड ओपेंगे जो इंटरफेस आपको जो पले दिखता है उस सारे इंटरफेस सारे टैप्स का क्या फॉंक्टन है वह आपको अच्छे समझ में आ गया होगा मैं इसमें आपको और एक्स्पें करता हूं यहां पर यह जो आपको यह ट्र आपको यह जाएगा आपको यह जाएगा आपको यह दिखेगा आप चब इंस्टाल करेंगे तो आपको यह दिख जाएगा करने कि युजो होता है यह जो यहां पर दिख रहा है यह रेक्टैंगल में सेट में यह आप यहां से आपने वी इस कोट के इंटरफेze को स्प्लीट कर सकते हैं अगे तो इससे क्या हुआ है कि आप इसमें धोनों में कोड यूज सकते हैं और यहां पर क्या दिख दिया तंड फ म् छी तनِ इनमें 3 फोडर आगा जितने विपन और उपर फाइल खुला रहेंगे जितने विश्द से पूस करते है आपको काफी अच्छे से ये सेकेंड वीडियो वी एस कोड का आपको अच्छे समझ में आ गया होगी सब क्या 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 फंक्शन से अभी कुछ कुछ मैंने नहीं बता है वो मैं टाइम आने पर बता दूंगा ओके जब मैं खुद का एकाउंट इसमें जब लिंक कर लूंगा तो इसका फंक्शन में आपको अच्छे से एक्सपेंड करूंगा ओके तो डॉंट वर्याओट एट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सेटिंग का सारा फीचर देखेंगे कैसे हम लोग यूस कर सकते हैं हम लोग देख रहे होंगे यूजर से नीपीट कैसे बनाएंगे से न कैसे नवेative लोग और रीच वीडियों यूजर zarी हो में आख के बगाण ओकीजर्थे एंड कीजर्दी वीडियों प्रो एंसरी वीडियों लोग वस्ते लिबाट अट्रयर संने लोगज है